तो अब हम स्टार्ट करते हैं सेकंड क्वेश्चन डबल इंटीग्रल्स के। ये देखना क्वेश्चन क्या कहता है। इवेल्युएट द इंटीग्रल, ये इंटीग्रल गिवन है हमें, इसको इवेल्युएट करना है। अब देखो यहाँ पे एक नोटिस करने की बात है कि यहाँ पे दोनों integration की जो लिमिट्स दे रखी हैं दोनों चीजें कांस्टेंट है, चाहे अपर हो चाहे लोअर हो, सारी कौन चीजें कांस्टेंट है। अब ध्यान देखना इसमें अगर दोनों चीजें कांस्टेंट है तो हम ये चीज देखते हैं कि dx पहले दे रखा है या dy पहले दे रखा है। अब dx पहले दे रखा है तो ये मतलब पहली लिमिट जो होंगी वो x की होंगी और जो p बाद में दे रखा है और तो वो होंगी आउटर integration की, यानी कि y की लिमिट्स हो गई हमारी two and y equal to one. क्योंकि अगर हमें as a function of x दे रखा होता तो y की लिमिट्स होती, या as a function of y दे रखा होता तो वो x की लिमिट्स होती, और वो अगर ऑर्डर उल्टा भी दे रखा होता तो क्वेश्चन में हम ऑटोमेटिकली चेंज कर देते हैं। लेकिन यहाँ पे कांस्टेंट दे रखा है तो मैं आपको बता रहा हूँ कि इस तरीके से हम जज करते हैं कि ये इस तरीके से पता लगता है कि हमें लिमिट किस तरीके किसकी है वो, या फिर एक्स की है या फिर वाई की है। तो देखना इसको सॉल्व कैसे करते हैं। सॉल्व करने का वही सेम प्रोसीजर, पहले ये इवेल्युएट होगा, उसके बाद फिर इंटीग्रेट होगा dy के रिस्पेक्ट में। तो इसको स्टार्ट करते हैं। ये हो गया हमारा वन से टू integration. अब देखो एक्स वाई स्क्वायर का dx के रिस्पेक्ट में integration क्या हो जाएगा, x square y square by two, क्योंकि एक्स की पावर वन है, पावर ऐड हो जाएगी, उत-, उतने से डिवाइड हो जाएगा। इसकी लिमिट्स कहाँ से हैं, थ्री टू वन, और फिर इसको फर्दर इंटीग्रेट करेंगे dy में, लेकिन पहले अंदर वाला पार्ट कैलकुलेट कर लेते हैं। तो ये क्या हो गया, वाई स्क्वायर बाई टू में तो कुछ पुट नहीं करना है क्योंकि लिमिट तो एक्स की है। तो देखो यानी कि एक्स स्क्वायर में पुट करेंगे यानी कि थ्री यानी नाइन माइनस वन, एक्स में थ्री पुट करेंगे फिर एक्स में वन पुट करेंगे तो nine minus one D Y. ये हो गया हमारा वन वाई, यहाँ पे two y square by two into eight D Y, ये हो गया हमारा one two two four y square D Y. ये हो गया हमारा four by three y cube, power एक इंक्रीज उतने से डिवाइड, और फिर हम इवेल्युएट करेंगे टू और फिर वन पे। तो ये क्या हो गया हमारा four by three y cube में अगर पहले टू डाल देंगे वाई में तो ये हो जाएगा एट, फिर वन डालेंगे तो वन ही रह जाएगा क्योंकि one cube is equal to one. ये हो गया हमारा four by three into seven यानी कि twenty eight by three units, यानी ट्वेंटी एट बाई थ्री हम ऐसे ही छोड़ सकते हैं। अगर एरिया का क्वेश्चन हो तो हम उसमें स्क्वायर यूनिट्स लिख देते हैं, क्योंकि काफी आगे हम क्वेश्चन करेंगे कि हम डबल इंटीग्रल को किस तरीके से यूज करते हैं एरिया निकालने में। तो ट्वेंटी एट इसका आंसर है। अब देखना नेक्स्ट क्वेश्चन हम करेंगे, इसमें लिमिट्स एक्स वाई की फॉर्म में होंगी, तो तब हम जज करना पड़ेगा कि वाई की लिमिट्स कौन सी है और एक्स की लिमिट्स कौन सी है। इसमें तो हम इसके बेसिस पे कर लेते हैं कि अगर सारी लिमिट्स कांस्टेंट हो तब हमें देखना पड़ता है कि डी एक्स पहले दे रखा है तो वो डी एक्स की होगी, डी वाई लास्ट में तो वो आउटर की होगी।